नमस्कार साथियों KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक Share कर दीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें तीन विषय हैं इस वीडियो में। एक विषय है जो कांग्रेस पार्टी का एक मंत्री है jhrakhand के अंदर, उसका जो पर्सनल सेक्रेटरी है, उसका जो नौकर है पर्सनल सेक्रेटरी का, उसके घर से 35 करोड़ 23 लाख रुपए कैश मिले हैं, प्लस एक ठेकेदार के यहां से 3 करोड़ रुपए मिले हैं और ये सब ईडी की कार्रवाई में मिली है। पूरी कांग्रेस पार्टी इस पे चुप है। राहुल गांधी ये नहीं बता पा रहे हैं कि ये पैसा jhrakhand के आदिवासियों के विकास का है या राहुल गांधी के मंत्री के द्वारा कमाया गया है, बता नहीं पा रहे हैं। मंत्री महोदय ने तो कह दिया अरे वो तो बहुत सारे लोगों का पीए है, पीएस है, काम करता है, मुझे नहीं पता, मेरा नहीं लेना देना, दुनिया भर की चीजें। तो मंत्री महोदय एक तरफ कह रहे हैं कि सरकार में सब ऐसा ले रहे हैं। हालांकि भ्रष्टाचार के ही आरोप में ईडी के द्वारा गिरफ्तार किए गए हैं jhrakhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। उन वो जब गिरफ्तार हुए तो, तो बहुत माहौल बनाया गया कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री को कर लिया, ऐसे कर लिया, वैसे कर लिया। और जो मंत्री साहब है ना कांग्रेस के कोटे से, वो मंत्री साहब ग्रामीण विकास मंत्री हैं। तो इतना तगड़ा विकास कर रहे हैं लोग कि कैसी कैश छाप करके रख दे रहे हैं। खैर एनडीए अलायंस में तो ये चल ही रहा है, उधर ममता बनर्जी के यहाँ देख ही रहे हैं। jhrakhand में ही अभी 3-4 महीने पहले कांग्रेस पार्टी के एक सांसद के यहां से 350 करोड़ रुपया कैश मिला था। ये अभी न्यूज का एनालिसिस मैंने किया था, देखा होगा आप लोगों ने। उसी jhrakhand से अभी कुछ दिन पहले एक आईएएस के यहां से 22 करोड़ रुपया मिला था। और ये लोग क्या कह रहे हैं, आदिवासी बाहुल्य एक स्टेट में कांग्रेस पार्टी और जेएमएम की सरकार है, 500 करोड़ रुपया कैश मिल चुका है। ये रिसेंट में अगर एक साल के अंदर की बात करें, और सब ईडी ने जब्त किया है। और संपत्ति बेनामी ये सब वो सब कागज पत्तर जो मिला है उसको छोड़ दीजिए। ये विकास कर रहे हैं राहुल गांधी और बैठ करके पूरे चुनाव में प्रवचन दे रहे हैं जगह जगह, इसको लांग देंगे, संपत्ति की जांच करा लेंगे, तो ये कर देंगे, तो वो कर देंगे, स्कैनिंग कराएंगे, बांट देंगे। अरे भैया बांटोगे कैसे? अपने मंत्रियों को तो समझा लो ना गुरु, है? इतना कैश क्यों लोग गरीब लोगों का मार मार के अपने यहाँ पेट भर करके रखे हुए हैं। चुनाव के समय पे सोचिए, ये तो क्लू मिल गया, पहुंच गई वहां तक एजेंसी तो ठीक है, नहीं पहुंची होती तो अब तो मौज में सब था, क्या बात है।
देखते हैं थोड़ा। इसके अलावा एक खबर और है राहुल गांधी को लेकर के, वो खबर ये है, जो इनके पार्टी के थे, अभी पार्टी से इन लोगों ने निकाल दिया, AcharyaPramodKrishnam कृष्णम, उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी की प्लानिंग है कि सरकार में आएंगे तो RamMandir का फैसला बदल देंगे, जैसे शाहबानो का फैसला बदल दिए। मानसिकता देख लीजिए इनकी। और तीसरी खबर एक राहुल गांधी की और है, एक जगह एक नुक्कड़ सभा टाइप का बुलाए हुए हैं 8-10 लोगों को, किस तरीके से गोरे काले प्रोफेसर और पेपर सेटिंग की बात कर रहे हैं, उसकी भी पोल खोलूंगा, क्योंकि उसमें बात आई है आईआईटी की, और जब आईआईटी की बात आई तो मेरे जैसा व्यक्ति जरूर बोलेगा। इसके अलावा वाइस चांसलरों को लेकर के भी इन लोगों ने इन्होंने बयान दे दिया कि अरे एक संस्था से आता है लिख करके वाइस चांसलर बन जाते हैं, फलाना ढिकाना है। वाइस चांसलरों को लेकर के इसलिए इस देश में बवाल मचाना चाहते हैं राहुल गांधी, क्योंकि राहुल गांधी के कोच जो लोग हैं ना वो सब वामपंथी हैं। वामपंथियों ने इस देश के सिलेबस पे, इस देश के इतिहास लेखन पे, इस देश के यूनिवर्सिटियों पे कब्जा करके रखा हुआ है। वो कब्जा हट रहा है तो वो इनके कान में फूंक रहे हैं, वाइस चांसलरों के खिलाफ बोलो, फलाने के खिलाफ बोलो, ढिकाने के खिलाफ बोलो, बोल दे रहे हैं। वाइस चांसलरों ने धमकी दी है इनको बाकायदा कि यूजीसी के एक मानक के तहत सिलेक्शन होता है और प्रधानमंत्री हमारा सिलेक्शन नहीं करते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में राष्ट्रपति और राज्य में राज्यपाल करते हैं। और राहुल गांधी के पास कोई प्रूफ है इस तरीके का तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाकर के केस क्यों नहीं कर देते हैं? लेकिन नहीं, केस करने से तो पोल खुल जाएगी, क्योंकि उसमें तो कुछ होगा ही नहीं, जैसे बहुत जगह पोल खुल चुकी है। चुनाव के समय में बोलेंगे तो सब लोग कहेंगे अरे वाह राहुल गांधी कितना पढ़े लिखे हैं। पढ़े लिखे का एक और पोल खोलेंगे इनका, लेकिन पहले बात कर लेते हैं इनके नौकर के यहाँ। जिस न्यूज से मैंने खबर ली है, तब तक 30 करोड़ रुपया गिने जा चुके थे। 6 मशीनें गई थी, 12 लोग नोट गिन रहे थे, एक लोग गड्डी से निकाल करके मशीन में लगा रहे थे, मशीन धुआं फेंक दे रही थी, भाई इतना नोट है। अब 500 का नोट 35 करोड़ 23 लाख, सोचिएगा 12 घंटा लगे हैं गिनने में। रात को 11 बजे जाकर के फाइनल हुआ है, तब उसके बाद मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। इसके अलावा 3 करोड़ रुपया एक और ठेकेदार के यहां से मिला है, है ना, पीडब्ल्यूडी का ठेकेदार था वो, उसके यहां से भी मिला है इसी जांच के चक्कर में। राहुल गांधी बताएंगे ना इसके बारे में कि माल कहां से आया है। ये जो मंत्री साहब हैं इन्हीं का एक पर्सनल सेक्रेटरी है और उसका एक नौकर है, उसके घर से मिला। मतलब कहा, और जो नौकर है ना वो 15,000 रुपए महीने पे काम करता है, उसकी सैलरी 15,000 रुपए महीने, और उसके घर में 35 करोड़ 23 लाख रुपया किसका है ये मंत्री साहब को नहीं पता है। आसमान से आ गए होंगे वो।
और ईडी को पता नहीं कैसे पता चल गया, इनको नहीं पता है। चलो मान लेते हैं इनको नहीं पता होगा, है? अब जब इनसे सवाल किया गया तो ये क्या कह रहे हैं कि अरे वो तो बहुत लोगों के यहाँ काम करता है। तो इनके कहने का मतलब है कि बहुत सारे मंत्री इस तरीके की चीजें में, एक ग्रामीण विकास मंत्री है साहब, सोचिए कौन सा विकास कर रहे हैं लोग। खैर, jhrakhand में पैसों की गिनती खत्म हुई, कितने करोड़ मिले तो मैंने आपको बता ही दिया कि टोटल तेईस करोड़, टोटल 35 करोड़ 23 लाख रुपए मिले। अब ये हैं कौन? ग्रामीण विकास मंत्री हैं आलमगीर आलम, उनका पर्सनल सेक्रेटरी है संजीव लाल, संजीव लाल का नौकर है जहांगीर, जहांगीर के यहां से 35 करोड़ 23 लाख मिले। उसके अलावा जो पीएस का करीबी है एक ठेकेदार जिसका नाम है Munna Singh, road construction department का एक इंजीनियर है विकास कुमार, और एक है कुलदीप मिंज, इनके घर पे रेड पड़ी तो ठेकेदार मुन्ना सिंह के यहां से 3 करोड़ रुपए मिले। ठेकेदार के यहां से 3 करोड़ मिल रहा है और पीएस का नौकर है, खाना वाना बनाता है, सफाई वफाई करता है, उसके घर से 35 करोड़ 23 लाख रुपए मिल रहे हैं, है ना? कितना विचित्र देश है, है? और ये प्रवचन दे रहे हैं इधर भाई साहब, बता नहीं रहे हैं। इन्हीं के मंत्री के यहां से मिला था ना 350 करोड़, इन्हीं के विधायक के यहां से, सॉरी सांसद के यहां से, राहुल गांधी की पार्टी का एक सांसद था राज्यसभा का, उसके यहाँ 350 करोड़ रुपया कैश मिला था। तो 3 दिन तक मशीन धुआं फेंकती रही उस नोट को गिनने में। हाँ नहीं तो छोटा मोटा काम करते ही नहीं है ये लोग। ये देखिए यही कह रहे हैं, सूत्र बताते हैं कि पैसे इतने हैं कि गिनते गिनते मशीन गर्म हो रही है, है? ये देखिए आई गई 35 करोड़ 23 लाख। अब जब जांच हो रही थी तो ट्रांसफर पोस्टिंग से संबंधित कागज भी मिले और जिसके ट्रांसफर पोस्टिंग किए गए उनके नाम वाम भी मिल गए हैं उसमें। अब तो उस पर एक अलग से कार्रवाई होगी, मतलब हो सकता है इसमें सीबीआई भी आ जाए, ठीक है ना, एंटी करप्शन ब्यूरो भी आ जाए इसमें, विजिलेंस डिपार्टमेंट भी आ जाए इसमें, है? ऐसे थोड़े ही ना है। और बाकी हेमंत सोरेन साहब तो गए ही हैं भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में, ईडी ने उनको गिरफ्तारी कर रखा है। 200 से ज्यादा वाइस चांसलर ने राहुल गांधी के खिलाफ खोला मोर्चा, कानूनी कार्रवाई की मांग की। इनका काम क्या है मंच पे, ये इनको शाहजादा क्यों कहा जाता है? इनको लगता है कि इनके पिताजी का देश है ये, है ना, तो पिताजी का देश है तो ये मालिक हैं। एक और दिल्ली में मालिक बनता था, जेल में है वो भी, है ना। मालिक बनने वाली प्रवृत्ति जो है ना वो बहुत खराब होती है। तो किसी को उठा करके, मुंह उठा करके कुछ भी कह दे, अब झेलो। फिर बाद में कहेंगे कि मोदी जी से सवाल पूछ लिया इसलिए मोदी जी ने हमारे ऊपर केस करा दिया। अभी हुआ था ना दो महीने दो साल मानहानि वाले केस में संसद सदस्यता गई थी ना।
अब प्रमोद कृष्णम जी हैं, ये कह रहे हैं कि राहुल RamMandir का फैसला पलटना चाहते हैं। करीबियों से कहा था कि सरकार बनी तो साहबानों की तर्ज पे एक्शन लेंगे। अगर AcharyaPramodKrishnam झूठ बोल रहे हैं तो राहुल गांधी केस कर दें इनके ऊपर। इन्हीं के पार्टी में बत्तीस साल सेवा दिए हैं ना, हैं? एनआईए से बातचीत करने में उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि एक सुपर पावर कमेटी बनाएंगे। ये भी कहा है राहुल गांधी ने अपने करीबियों से कि एक सुपर पावर कमेटी बनाएंगे और शाहबानों की तरह RamMandir का फैसला, मतलब राहुल गांधी संसद में कानून लेकर ला करके इस देश का RamMandir गिरा देंगे, यही मतलब हुआ ना फैसला पलटने का। वहां तो मंदिर बन गया है। राहुल गांधी को बहुत बड़ी गलतफहमी हो गई है। राहुल गांधी पे PriyankaGandhi और सोनिया गांधी का इतना दबाव है, कांग्रेस पार्टी का, सब छोड़ छोड़ करके भाग रहे हैं कि क्या ऐसा कह दूं कि लोग मुझे वोट दे दें। इस तरीके से नहीं मिलता राहुल गांधी जी वोट। आप वर्ग संघर्ष, जाति संघर्ष को इस देश में बढ़ावा दे रहे हैं अपने भाषणों से, और आपको देश अब नॉन सीरियस पॉलिटिशियंस मान चुका है, पहले से ही मान चुका था, अब तो और मान चुका है, क्योंकि आपने ही कहा था लंदन में जाकर के कि किरोसिन छिड़का हुआ है, बस माचिस लगाने की देर है। तो क्या आप माचिस लगा रहे हैं हर जगह? हैं? साफ साफ बता देना चाहिए था। वैसे आपके पिताजी ने ही साहबानों का फैसला बदला था, है ना। इन्होंने एक चीज और कही कि राहुल की टीम देश को जाति, धर्म और भाषा में बांट रही है। इसका भी जवाब दे देना चाहिए। हर जगह घूम घूम करके यही बात कर रहे हैं। अब राहुल गांधी ने एक और नया सिफुका छोड़ दिया, यार ये ओबीसी वाले मोदी को ही वोट दे दे रहे हैं यार, मुझको क्यों नहीं दे रहे हैं? हैं? दलित भी दे दे रहे हैं, सब दे दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि पचास परसेंट की सीमा को हटा देंगे आरक्षण की। राहुल गांधी पचास परसेंट की आरक्षण की सीमा को हटा करके बीस परसेंट मुस्लिम आरक्षण को इंपोज करना चाहते हैं संविधान में बदलाव करके। अभी तक राहुल गांधी तो मोदी पे आरोप लगाते थे, अरे संविधान बचाना है, मोदी चार सौ इसलिए चाहते हैं संविधान बदल देंगे, ये बिना संविधान बदले हो जाएगा राहुल गांधी हैं? संपत्तियों का स्कैनिंग कराएंगे, बता रहे सबके संपत्तियों का स्कैनिंग कराएंगे। राहुल गांधी अपनी संपत्ति बीस करोड़ रुपया जिस अडानी, अंबानी और टाटा, बिरला, आईटीसी और हिंदुस्तान लीवर को गाली देते हैं, पूंजीपतियों को गाली देते हैं, वेल्थ क्रिएटरों को इस देश में गाली देते हैं, उन्हीं के शेयरों में पैसा लगा लगा करके राहुल गांधी बीस करोड़ रुपया कमाए हैं। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, आप इनका हलफनामा पढ़ लीजिएगा। बिजनेसमैनों को गाली देते हैं ना बैठ करके, एक परसेंट बिजनेसमैनों के हाथ में देश की संपत्ति है तो इतना परसेंट लोगों के हाथ में, तो उतना परसेंट लोगों के हाथ में है, उन्हीं में तो पैसा लगा करके आप भी पैसा बनाना है राहुल गांधी जी। तो पहले बीस करोड़ तो वो वापस कर दीजिए, और आपको कसम है कि किसी भी कंपनी के शेयर में पैसा नहीं लगाएंगे। अपने माल कमाओ, दूसरे को बरगलाओ, ऐसे ना चलबो, है ना गुरु।
अच्छा, मतलब ये तो कलाकार हैं ही हैं, है ना? ये ये सीमा हटा देंगे, वो सीमा हटा देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था ना, जात धर्म के नाम पर आरक्षण नहीं होगा। मुसलमानों को भी आरक्षण मिलता है, लेकिन जो मुसलमान पिछड़े में आते हैं सामान्य रूप से। लेकिन राहुल गांधी अब धर्म के नाम पे देंगे, दे, दिए भी हैं लोग तेलंगाना में और कर्नाटक में। इसी का तो अपोज कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बार बार कह रहे हैं धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होगा। आज आप एक के लिए दरवाजा खोलेंगे, परसों दूसरे के लिए खोलेंगे, नरसों तीसरे के लिए खोलेंगे, तो अब दो तीन चार पांच टाइप का आरक्षण की व्यवस्था चलेगी क्या देश में? कि धर्म के नाम पे लोग लें, आज मुसलमानों को देंगे, कल क्रिश्चियनों को देंगे, तो परसों इसको देंगे, तो नरसों उसको देंगे, इस तरीके से चलेगी व्यवस्थाएं। वेल्थ क्रिएटरों को गाली दो, ये दे देंगे वो दे देंगे। सुनिए दोस्त, एक बात ध्यान से रखिएगा, आरक्षण सशक्तिकरण का माध्यम है और राहुल गांधी चाहते हैं कि वर्ग संघर्ष हो इस देश में, एक दूसरे के लिए मारो काटो मचे इस देश में, इसलिए इस तरीके का बयान दे रहे हैं। ये आखिरी अस्त्र चल रहे हैं कि कैसे भी लोग मुझे वोट दे दें, नहीं देंगे लोग वोट भाई। दूसरी तरफ एक पिछड़ा प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी, इनको बर्दाश्त नहीं है और 2002 से इन लोगों को बर्दाश्त नहीं है। गुजरात से खदेड़ा, देश से खदेड़ दिया। कांग्रेस को गुजरात से खदेड़ा नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने, अब देश से भी खदेड़ दिया। इन लोगों की स्थिति दयनीय हो चुकी है। गुजरात में सबसे न्यूनतम पे आ गए हैं, देश में 2024 में सबसे न्यूनतम पे आ जाएंगे। एक पिछड़ा प्रधानमंत्री आपको बर्दाश्त नहीं है, आप पिछड़ों के आरक्षण की बात करते हैं, खेल लोग समझते नहीं है। अच्छा, अब इनका थोड़ा सा जबरदस्त वाला ज्ञान देख लीजिएगा, एक वीडियो मैं आप लोगों को सुनाता हूं, बहुत जबरदस्त है, उसके बाद मैं इनको जवाब भी दूंगा, सुनिएगा, बड़ा जोरदार है।
का निर्णय कौन लेता है? मैं आपको छोटी सी कहानी बताता हूँ। बड़ा सुंदर एक्सपेरिमेंट हुआ अमेरिका में। जैसे हमारी आईआईटीज होती हैं, उनका जो टॉप एग्जाम होता है उसको एसएटी कहते हैं। और जब एसएटी पहले लागू हुआ तो एक अजीब सी चीज आई कि जो अमेरिका में गोरे थे वो सब टॉप कर रहे थे और जो काले चमड़ी वाले थे वो इतना अच्छा नहीं कर रहे थे, और वो जो स्पेनिश बोलते हैं वो भी इतना अच्छा नहीं कर रहे थे। तो पहले क्या बोला, पहले जो उनके बड़े-बड़े एकेडमिक्स थे उन्होंने बोला देखो ये जो है ना, ये जो काले हैं और ये जो स्पेनिश बोलने वाले लैटिन अमेरिकन हैं, ये इतने मेरिटोरियस नहीं है, इनको मतलब वो बात समझ नहीं आ रही है, इनकी कैपेबिलिटी कम है। और ये काफी सालों चला। फिर एक आदमी ने क्या किया, एक प्रोफेसर ने, उसने कहा एक चीज चेक करता हूं, जो पेपर लिखे गए थे ना, उन्होंने वो पेपर कालों से लिखवा दिए। सिर्फ उन्होंने कहा कि ऐसे करते हैं, पेपर कालों से लिखवा देते हैं और फिर वही एग्जाम दे देते हैं। पता क्या हुआ, गोरे सब फेल हो गए।
मतलब जो सिस्टम को कंट्रोल कर रहा है वो ही मेरिट डिसाइड कर रहा है। अब मान लो आप किसान के बेटे हो और मैं मतलब किसी बड़े ब्यूरोक्रेट का बेटा हूँ, अगर आप एग्जाम लिखोगे मैं फेल होऊँगा ही होऊँगा, और अगर मैं एग्जाम लिखूँगा तो आप फेल हो गए होगे। तो ये कहना कि भैया ये मेरिट से आया ये मेरिट से नहीं, सवाल में ना भैया वो जो ऊपर बैठा है वो कौन है, वो पहले मुझे बताओ। अब अगर आप मुझे कह रहे हो कि आईआईटी का जो एग्जाम लिख रहे हैं वो सारे के सारे अपर कास्ट के हैं और दलित फेल हो रहे हैं, तो फिर एक काम करो, दलितों से लिखवा के दिखाओ, ट्राई करते हैं।
सुन लिया होगा आप लोगों ने। इनके कहने का मतलब है कि अगर आईआईटी का एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है जिसमें ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का फिजिक्स का सवाल पूछा जाएगा, अगर उसको सवर्ण प्रोफेसर पेपर सेट करेगा तो दलित बच्चे फेल हो जाएँगे, लेकिन दलित अगर प्रोफेसर सेट कर देगा पेपर को तो सवर्ण बच्चे फेल हो जाएँगे। क्या लॉजिक है? मतलब ट्वेल्थ का जो एग्जाम है वो चाहे आईआईटी का हो चाहे बोर्ड का हो, किसी का भी हो, इनके कहने का मतलब है कि उसमें से कोई पेपर कोई दलित प्रोफेसर सेट ही नहीं करता है। इनके राहुल गांधी के लॉजिक के हिसाब से आप समझिएगा, अगर दलित प्रोफेसर सेट कर दिया तो सारे सवर्ण बच्चे फेल हो जाएँगे और सवर्ण ने सेट कर दिया तो सारे दलित बच्चे फेल हो जाते हैं। सोचिएगा आप, मतलब राहुल गांधी का मतलब इनके कहने का मतलब है कि इस देश में दलित बच्चे आईआईटी का एग्जाम क्रैक नहीं करते हैं, बड़ी पोजीशन पे नहीं पहुँचते हैं, उसमें प्रोफेसर्स नहीं बनते हैं, साइंटिस्ट नहीं बनते। ये इनका कहना है राहुल गांधी के लॉजिक के हिसाब से। सोचिएगा इसको। और लेकर के कहाँ से एग्जाम्पल आए हैं? अमेरिका से। गोरे और कालों का एग्जाम्पल लेकर के आए हैं। या तो जॉर्ज सोरोस साहब ने इनको दिया होगा एग्जाम्पल, या तो सैम पित्रोदा साहब ने दिया। दो ही गुरु हैं इनके, दोनों गुरु में से किसी एक गुरु ने दिया होगा। आप इनका लॉजिक समझिएगा। आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोग फिजिक्स पढ़े होंगे तो आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर डॉक्टर एससी वर्मा को जरूर पढ़े होंगे। कंपटीशन की तैयारी में हर जगह। एससी वर्मा साहब सवर्ण नहीं है, पिछड़े हैं, तो रिटायर हो गए हैं, ऑर्गेनिक खेती वगैरह करते हैं सब्जियों की। डॉक्टर बीरेन थे, दलित प्रोफेसर थे जो मुझको आईआईटी में पढ़ाए थे, उनका पेपर सेट किया हुआ तो मैं पास कर गया, मैं तो नहीं फेल हुआ। इसके अलावा मेरे बहुत सारे दोस्त और मेरे बहुत सारे ऐसे जानने वाले हैं जो आईआईटीज में, अलग-अलग आईआईटीज में प्रोफेसर हैं। डॉक्टर रमेश सोनकर हैं, आईआईटी गुवाहाटी में प्रोफेसर हैं। नेट पे सर्च करिएगा कि आईआईटी गुवाहाटी में डॉक्टर रमेश सोनकर प्रोफेसर हैं कि नहीं। सोनकर हैं, खटिक बिरादरी से आते हैं, दलित हैं, रिनाउंड प्रोफेसर हैं, बहुत नामी प्रोफेसर हैं। इसके अलावा आईआईटी रोपड़ में है डॉक्टर <coughs> इच्छांशु सोनकर, ये भी खटिक जाति से आते हैं, ये भी दलित हैं, ये भी बहुत अच्छे प्रोफेसर हैं। इसके अलावा मधुलिका सोनकर मैडम है, सोशल सब्जेक्ट पढ़ाती हैं आईआईटी दिल्ली में। इसके अलावा और भी बहुत सारे, मैंने मणिकांत पासवान सर हैं एनआईटी जमशेदपुर में, दुनिया भर के। तो ये लोग जो पेपर सेट करते हैं उसमें सामान्य वर्ग का विद्यार्थी फेल हो जाता है। राहुल गांधी के लॉजिक के हिसाब से तो यही है, ये कह रहे हैं कि पहले गोरे पेपर सेट करते थे तो काले फेल हो जाते थे, कालों ने एक बार पेपर सेट कर दिया तो सारे गोरे फेल हो गए। क्या लॉजिक है यार इस आदमी का, मतलब हद है। फिजिक्स के पेपर में क्या अफ्रीकन हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछ लिया था, या मैथमेटिक्स के पेपर में इतिहास का क्वेश्चन पूछ लिया था, किसका कहां कैसे, मतलब कोई तारतम्य नहीं है इस व्यक्ति का। अब सामान्य आदमी क्या कहेगा, हाँ हाँ राहुल गांधी दिखे अमेरिका का एग्जाम्पल दी, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, वीडियो शेयर होगा, लोग सोचेंगे क्या सोचेंगे राहुल गांधी के बारे में। कोई पढ़ा लिखा आदमी सुनेगा इसको तो उसको हास्यास्पद लगेगा। है? डॉक्टर अंबेडकर दलित थे, उन्होंने इस देश के संविधान को बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्य थे। तो उन्होंने जो संविधान बनाया तो क्या सवर्णों को संविधान नहीं समझ में आता है? गजब हाल है भाई राहुल गांधी भैया, अद्भुत व्यक्ति हैं। तो, तो दोस्तों इस वीडियो को Like करिएगा, Share करिएगा, अगर आपको कंटेंट पसंद आया होगा तो इस चैनल के लिए कंट्रीब्यूट भी करिएगा, लेकिन सोचिएगा जरूर कि राहुल गांधी क्या कर रहे हैं इस देश के। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।